studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले 20-30 वर्षों में देश के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं और इस चेंजेस का नतीजा यह है कि यहाँ पर कमर्शलाइजेशन भी बढ़ा, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपने देखा होगा बचपन में बहुत सारे फूड के आइटम्स जो आप नेचुरल तरीके से खाते थे, कंज्यूम करते थे, आज वही चीज़ आप पैकेट के फॉर्म में कंज्यूम करते हो। मैं, मुझे याद है मैं बचपन में अगर हमें चिप्स खाना होता था तो घर में ही हमारी माँ बना, बनाया करती थी जो चिप्स वगैरह है। आज के डेट में वो ट्रेंड वगैरह ख़त्म होते जा रहा है, वो, वो वही जो पैकेट्स में लेज और अलग-अलग चीज़ें आती हैं वही कंज्यूम करने लग गए हैं। तो क्या हुआ है यहाँ पर सरकार ने अपनी तरफ से ये कहा है कि जो भी आप फूड आइटम्स कंज्यूम कर रहे हो और वो पैकेट में जो होता है उसमें जो लेबल्स वगैरह लगे रहते हैं वो बहुत ज़्यादा misleading हो सकते हैं और होते भी हैं। मैं आपको एग्जाम्पल्स बताऊंगा वीडियो में। और ये खबर आप देख पाएंगे यहाँ पर government body, government body basically ICMR की हम बात करें, Indian Council of Medical Research, इन्होंने एडवाइजरी जारी की है against misleading packaged food labelling. तो इसी को थोड़ा डिटेल में समझेंगे कि एग्जैक्टली इसमें बताया गया है और कंज्यूमर्स को क्या ध्यान रखना चाहिए। काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं हमारा समर सेल का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। कल तक फिफ्टींथ मई तक ये सेल है, क्योंकि हमारा जो नया बैच है जीएस फाउंडेशन का वो तो वैसे ट्वेंटिएथ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन कल तक अगर आप इस बैच को लेते हो तो सबसे कम दाम पर आप ले पाएंगे। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, देश की जो एपेक्स हेल्थ रिसर्च बॉडी है जिसका नाम है Indian Council of Medical Research, इन्होंने काफी ज्यादा स्ट्रेस दिया है कंज्यूमर्स के ऊपर और ये कहा है कि जो आप फूड आइटम्स कंज्यूम करते हो और जो आप Packaged Food खरीदते हैं, चाहे वो सॉस हो गया या फिर चिप्स हो गया, कोई, कोई भी आप देखोगे तो उसमें यहाँ पर लेबल लगा रहता है कि इसमें ये, ये चीज़ें डली हैं, उसमें इतनी एनर्जी है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा misleading हो सकती हैं और इसीलिए कंज्यूमर्स को वो सारी चीज़ें बहुत केयरफुली पढ़ना चाहिए और उसको थोड़ा सा और अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। हमारे देश के अंदर जो हम कहते हैं ना, इंफॉर्मेशन फैलाने की काफ़ी आवश्यकता है, जागरूक करने की काफ़ी आवश्यकता है। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने बताया कि कई सारे जो फूड आइटम्स हैं उस पर लिखा होता है शुगर फ्री, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो उसमें बहुत सारा फैट है, तो उसके ऊपर हमारा ध्यान नहीं जाता है। वो तो बड़े बड़े पैकेट्स पर सामने लिखा रहता है कि ये रियल जूस है। अब रियल कितना है उसमें हार्डली कोई फ्रूट आपको देखने को मिलेगा और बाकी तो चीज़ें उसमें एडेड होती हैं। तो ये हमें थोड़ा समझने की जरूरत है। तो यहाँ पर misleading क्लेम को लेकर ICMR ने क्या कहा है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। बेसिकली इन्होंने ये कहा है कि आज के डेट में कमर्शलाइजेशन की वजह से जो कंपनीज हैं वो काफ़ी सारे कैची जो नाम वगैरह हैं वो रखते हैं अपने फूड आइटम्स के ऊपर और उसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है कंज्यूमर का अटेंशन मिल सके, लेकिन एक्चुअल में जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो कितनी हेल्दी है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डाउट है।
यहाँ पर इनफैक्ट ये भी बोला गया है कि जो हमारे देश के अंदर ये जो अथॉरिटी है ना, food safety and standard authority of India, ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट नॉर्म्स को फॉलो करवाती है। उनकी जिम्मेदारी है कि देश में जो भी फूड आइटम्स बिक रहे हैं वो सही तरीके से बिकें। लेकिन उसके बावजूद भी जो लेबल लगा रहता है ना, देखो क्या है कि यहाँ पर एक कानून बना दिया गया, एफएसएसएआई ने ये कह दिया कि आपको ये चीज, सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी होगी, उसके बावजूद भी आपको ट्विस्ट करके वो इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो आपको लगता है कि आप हेल्दी चीज़ खा रहे हो, लेकिन एक्चुअल में वो हेल्दी नहीं है। और मैं आपको बता दूं ये सारी चीज़ें क्यों आई हैं, क्योंकि क्या हुआ है, हैदराबाद बेस्ड एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, इनकी तरफ से इंडियंस के लिए जो डाइटरी गाइडलाइंस हैं वो जारी किए गए थे और इसी में ये सारी बातें यहाँ पर पता चली हैं। यहाँ पर इसके अंदर बताया गया कि जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन है उन्होंने ये बोला है कि जो फूड प्रोडक्ट है उसको नेचुरल तभी बोला जा सकता है। मतलब मान लीजिए अगर हम कोई फूड प्रोडक्ट है उसमें लिखा होता है ना आज के डेट में ऑल नेचुरल प्रोडक्ट, लेबल लगा दिया गया बड़ा सा सामने पैकेट के, लेकिन एक्चुअल में जब आप उसके पीछे देखोगे तो कुछ और ही मिलेगा। लेकिन यहां पर यह बोला गया है कि कोई भी फूड प्रोडक्ट नेचुरल तभी हो सकता है जब उसमें किसी भी प्रकार का कलर्स, फ्लेवर्स या फिर आर्टिफिशियल सब्सटेंसेस एडेड नहीं है, उसमें नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, उसकी प्रोसेसिंग मिनिमम होनी चाहिए। प्रोसेसिंग आपको पता है ना, जैसे कोई भी प्रोडक्ट है, जैसे कि मान लो अगर हम टमाटर की बात करें, अब टमाटर तो खेत में उगता है तो वहां से किसान से कहीं और जाता है, फिर कहीं और, तो आगे चलकर फैक्ट्रीज में उसकी बहुत सारी प्रोसेसिंग होती है और वो केचप बन जाता है। हमें लगता है वो टमाटर का केचप है, लेकिन एक्चुअल में मैं देखा हूं कि उसमें बहुत सारा एडेड शुगर्स होते हैं। तो आपको लगता है कि टेस्ट बड़ा बढ़िया है, टमाटर का केचप ही तो है, कोई बात नहीं, सब ठीक है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो, जो नेचुरल ये जो टर्म है ना, it is often used rather loosely, ऐसा बोला गया है इसके अंदर। जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो क्या करते हैं, एक दो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स फूड के अंदर डाल देते हैं और पैकेट पे दिखाते हैं कि ये तो पूरा प्रोडक्ट जो है वो काफी नेचुरल है। तो बेसिकली यहाँ पर जो एजेंसी और जो सरकार है वो आपसे ये कहना चाह रही है, लोगों को ये बताना चाह रही है कि जब भी आप कोई फूड आइटम खरीदते हैं और पैकेट पे देखते हैं ना, तो उस पर आकर्षित मत हो जाइए, वो पैकेट को उठाकर पीछे देखिए। अब आप, आप में से आप लोग मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं कि आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो एक्चुअल में ऐसा करते हैं। आप तो बस स्टार्टिंग का फ्रंट वाला देख लेते हैं, लेकिन पीछे एक्चुअल में वहां पर क्या लिखा होता है वो ज़्यादातर लोग इसको वेरीफाई नहीं करते, और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। यहाँ पर इनफैक्ट ICMR ने और जो बॉडी है जिन्होंने ये पूरी गाइडलाइंस जारी की है, उन्होंने कुछ एग्जाम्पल्स भी दिया है। जैसे कि रियल फ्रूट जूस की हम बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर जैसे फ्रूट जूस पे लिखा होता है ना पैकेट में कि ये हंड्रेड परसेंट रियल है, लेकिन क्या आपको पता है जो एफ की रेगुलेशन है वो क्या कहती है कि अगर आ, किसी जूस के अंदर, फूड आइटम में अगर थोड़ा सा भी उसमें कोई सब्सटेंस रियल डाल दिया गया तो आप उसको रियल के तौर पर बेच सकते हो। जैसे फ्रूट जूस के अंदर 10 से भी कम परसेंट में जो एक्चुअल फ्रूट है वो होता है, लेकिन फिर भी वो लोग क्या कहते हैं कि ये रियल फ्रूट जूस है, लेकिन वो एक्चुअल में नहीं है। उसमें हार्डली 10% भी फ्रूट का पल्प आपको देखने को नहीं मिलेगा और बाकी तो चीज़ें उसमें एडेड शुगर्स हो गए, अदर एडिटिव्स हो गए, वो सारी चीज़ें मिली होती हैं। फिर इसके अलावा अक्सर आपने देखा होगा मेड विथ होल ग्रेन, ये भी बड़ा ही मिस मिस इंटरप्रेट किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर कोई चीज़ होल ग्रेन से बनी है लेकिन क्या इसमें 100% श्योरिटी है कि उसको प्रोसेसिंग नहीं किया गया है, क्या उसकी फर्दर प्रोसेसिंग नहीं हुई है जिसकी वजह से उसका फॉर्म चेंज हो गया है और ये आपके लिए अनहेल्दी हो सकता है। उसी प्रकार से जब हम ऑर्गेनिक फूड की बात करते हैं, ध्यान रखिएगा कोई भी ऑर्गेनिक फूड तभी होता है जब यहाँ पर it is free from all artificial preservative, flavours, colours और साथ ही साथ यहाँ पर किसी भी प्रकार का पेस्टिसाइड और केमिकल फर्टिलाइजर यूज नहीं किया जा है। और अगर ये दोनों चीजें सेटिस्फाई होती है तभी किसी प्रोडक्ट को 100% ऑर्गेनिक बोला जा सकता है। और उसमें आप लोगो जरूर चेक करिएगा, जैविक भारत का लोगो लगा रहता है। यहाँ पर लोग देख तो लेते हैं ऊपर बड़ा सा लिखा हुआ है ऑर्गेनिक, लेकिन क्या आपने देखा कि पीछे यहाँ पर ये जैविक भारत, ये जो देख रहे हो ना, क्या इसका सिंबल लगा हुआ है कि नहीं? इस तरह के बहुत सारे सिंबल्स भी आपको चेक करना चाहिए। अब इनफैक्ट प्रॉब्लम क्या है ना, कई बार तो ये भी हो गया है कि लोग इस तरह के सिंबल का गलत इस्तेमाल करने लगे हैं, उस पर सरकार क्रैकडाउन करती है, लेकिन इतना ज़्यादा गलत काम होता रहता है कि कहीं ना कहीं खबरें आती रहती हैं। आप, आप देख लो ना, फेस्टिवल के समय दिवाली आए कभी आए तो आपने देखा होगा news में इतना किलो नकली पनीर निकला, मतलब क्या ही चल रहा होता है। खैर यहाँ पर अगेन आप देख सकते हो कि कुछ लोग शुगर फ्री, फ्री फूड को कहते हैं कि बड़ा ही अच्छा होगा, यहाँ पर कैलोरीज कम होंगे इसके अंदर, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे जो शुगर फ्री फूड होते हैं उसमें बहुत सारा फैट हो गया, रिफाइंड सीरियल हो गया, जैसे वाइट फ्लोर, स्टार्च, वो लगे रहते हैं, हिडन शुगर्स होते हैं उसके अंदर। भले ही उसमें शुगर फ्री हो गया, अब वो लोग कहते हैं कि जो वाइट वाला शुगर है वो हम नहीं डाल रहे हैं, लेकिन उसमें अगर आप देखोगे पीछे लिखकर तो उसमें लिखा होता है माल्टीटोल, फ्रक्टोज, कॉर्न सिरप, तो इसकी वजह से वहां पर वो हाई कैलोरी फूड बन जाता है। तो ये सारी चीजें कौन चेक करेगा? कंज्यूमर्स को चेक करना इंपॉर्टेंट है। ऑल्दो मैं बता दूं कि मैं तो यहाँ पर ये फेवर में हूं कि सरकार को बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। अगर आप फॉरेन कंट्रीज में देखोगे ना, विदेशों में, यूरोप वगैरह चले जाओ, इतना स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाता है, अगर कोई गलत काम किया जाए तो उसके ऊपर हैवी पेनल्टी लगाई जाती है। लेकिन शायद भारत में वो चीज़ आपको उतना देखने को नहीं मिलता। स्टिल यहाँ पर आप देख सकते हो, ये बोला गया है लोगों को, कंज्यूमर्स को ये बोला गया है कि आपको क्रॉस चेक करना होगा। यहाँ पर जो भी गाइडलाइंस हैं, जो भी लेबल्स वगैरह लगे रहते हैं, उसको भी ध्यान से पढ़ना होगा। जैसे कि यहाँ पर बोला गया, कई बार लोग मिसकंसेप्शन रखते हैं, जनरल मिसकंसेप्शन है कि न्यूट्रिशन फैक्ट्स और न्यूट्रिशन क्लेम ये दोनों सेम है, ऐसा नहीं है। न्यूट्रिशन क्लेम वगैरह में आप देखोगे तो कई बार यहाँ पर लिखा होता है कि हाई फाइबर है, लो कैलोरी है, लो फैट है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर एक्चुअल में उसका न्यूट्रिशन फैक्ट कितना है। जैसे कि आप देखिए लेज वगैरह का कोई पैकेट वगैरह आप उठाओ, उसमें पीछे लिखा होगा न्यूट्रिशनल फैक्ट, तो उसमें एक अच्छा एक चीज और इसमें ध्यान में देखिएगा, कई बार जो सर्विंग साइज है ना उसके ऊपर भी आपको फोकस करना होता है। मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, जैसे कि केचप का एक एग्जांपल लीजिए, ये जो पूरा पैकेट है केचप का, ये है कितना किलो का, दो किलो का है। और यहां पर न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन अगर आप देखोगे ना तो वो न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन दो किलो के हिसाब से नहीं दिया गया है, वो दिया गया है पर सर्व के हिसाब के द्वारा के द्वारा के माध्यम से, मतलब पर सर्विंग कितना है। तो यहाँ पर सिर्फ 15 ग्राम के हिसाब से आप, से आपको इंफॉर्मेशन दी गई है। 15 ग्राम के हिसाब से यहाँ पर इतना कार्बोहाइड्रेट है, 15 ग्राम के हिसाब से यहाँ पर शुगर कितना। अब आप सोच के देखो, अगर आप 15 ग्राम केचप ले रहे हो उसमें शुगर कितना है, ये देखिए 4.8 ग्राम शुगर। कैन यू, मतलब आप सोच के देखो। लेकिन आपको कई बार लोग इसको ध्यान नहीं देते सर्विंग के ऊपर। लोग क्या करते हैं, बस ये सिंपली एक बार जस्ट एक गो थ्रू कर लेते हैं इसको, उनको लगता है कि अरे दो, दो किलो का तो है, इसमें इतना ही तो कम है शुगर, कुछ ज़्यादा तो हुआ नहीं, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पर शुगर 4.8 ग्राम ये हर 15 ग्राम के केचप के हिसाब से दिया गया है। तो ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी के बारे में यहाँ पर जो बॉडी है उन्होंने बताया है, सरकार ने बताया है कि हमें ध्यान देना चाहिए। फिर इसके अलावा डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, जो एक्सपायरी डेट है, बेस्ट बिफोर आपने देखा होगा, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितना आप नज़दीक लोगे ना कोई भी प्रोडक्ट को बेस्ट बिफोर लिखा होता है ना, तो ज़्यादा कोशिश करना चाहिए जो डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के नज़दीक है वो आप प्रोडक्ट लीजिए, क्योंकि उसकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी अल्टीमेटली क्या होगी, बिगड़ते जाएगी। मान लो दो साल का उसका पूरा एक्सपायरी है कि मैन्युफैक्चरिंग से लेकर एक्सपायरी बेस्ट बिफोर दो साल का है, तो आपको दो, मान लो दो चार महीने ही बचे हैं उसको बेस्ट बिफोर होने में, तो उधर क्या प्रोडक्ट मत लो। आप कोशिश करो कि स्टार्टिंग का ही, अगले स्टार्टिंग में मैन्युफैक्चरिंग हुआ उसके दो चार महीने के अंदर ही वो प्रोडक्ट का इस्तेमाल करो, तो वो ज़्यादा बेटर होगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और जैसे कि मैं आपको बोल रहा था कि ये जो डाइटरी गाइडलाइंस फॉर इंडियंस हैं वो ड्राफ्ट किया गया एक multi disciplinary committee of experts के द्वारा, इसको लेड किया गया था by doctor Hemlata art director, और इसको कई सारे साइंटिफिक रिव्यूज से भी गुजारा गया है, ठीक है, ताकि इसके बारे में सही जानकारी दिया जा सके। अब इसमें एक और चीज़ आई थी सामने, अब आई एम श्योर आपने देखा होगा हेडलाइंस वगैरह में कि आजकल लोग प्रोटीन सप्लीमेंट्स वगैरह भी लेते हैं बॉडी बिल्डिंग वगैरह के लिए, तो बहुत ही खतरनाक है, नहीं लेना चाहिए, ठीक है। मेडिकल पैनल ICMR ने अर्ज किया है लोगों को कि आप इस तरह के प्रोटीन सप्लीमेंट्स अवॉइड करिए, बट फिर भी भगवान जाने लोग फिर भी लेते रहेंगे। खैर जो भी, आई होप आपको कुछ समझ में आया होगा, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए कि आप प्लीज़ सतर्क हो जाएं इस तरह के, क्योंकि सरकार खुद कह रही है कि यहाँ पर जो लेबल लगा रहता है वो misleading है। तो अब आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं सरकार से भी कि वो कितना जांच कर पाती होगी कितना नहीं। खैर जो भी है, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्या आप बता सकते हो कि मिल्क के न्यूट्रिशन के बारे में चार स्टेटमेंट दिया गया, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, सॉरी कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, फॉल्स है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।